नमस्कार मित्रों, तो आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कि पिछली साल यानी कि 2022 में CUET में जो बायोलॉजी का आपका क्वेश्चन पेपर था वो किस तरह से आया हुआ था, यानी ये क्वेश्चंस कहाँ से पूछे गए थे और वो किस बेसिस पे पूछे गए थे और क्वेश्चंस किस टाइप से पूछे गए थे। साथ ही मैं आपको यह भी बताने की कोशिश करूंगा कि आखिर किस तरह से मैंने CUET 2022 में बायोलॉजी में 99.3 परसेंटाइल स्कोर किया था। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों ये है मेरी CUET UG 2022 की Response Sheet, जिसमें मैं आपको सारे क्वेश्चंस दिखा सकता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो आपका बायोलॉजी का पेपर होता है CUET का, उसमें जो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं वो 50 होते हैं, जिसमें से आपको ओनली 40 अटैम्प्ट करने होते हैं और इसके लिए आपको टाइम मिलता है 45 मिनट्स का। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो, आपको दिखाते हैं जो क्वेश्चंस हैं हमारे। इसमें जो सारे क्वेश्चंस आपको बता दें, सारे के सारे क्वेश्चन जितने भी इसमें क्वेश्चंस आए थे, टोटल 50 क्वेश्चंस थे, वो सारे क्वेश्चंस एनसीईआरटी के लाइन बाय लाइन क्वेश्चंस ही थे। एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग मतलब सारे ही क्वेश्चंस पूछे गए थे, कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं था जो एनसीईआरटी से बाहर पूछा गया हो। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन था हमारा सूची 1 का सूची 2 से मिलान कीजिए। इसमें यह दे रखा है कि समथैलिसी, एकलिंगी, उभयलिंगी, विषमथैलिसी, इनका सेकंड वाले में जो, जो भी पौधे और जंतु दिए, दिए गए हैं उनमें इसका मिलान करना था। ये आपका फर्स्ट चैप्टर में आपको मिल जाएगा, जीवों में जनन वाले चैप्टर से। तो ये एनसीईआरटी के फर्स्ट चैप्टर में अच्छे से गिवन है ये चीज़। जैसे अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम, यहाँ भी सूची 1 का सूची 2 से मिलान करने का पूछा है। यहाँ कुछ एक, एक साइड इसने कुछ क्या नाम है बैरियर्स लिखे हैं जो आपको ये इम्यूनिटी वाले चैप्टर में मिल जाएगा एनसीईआरटी के। तो यहाँ पे भी ये सारी चीज़ें एकदम अच्छे से दी गई हैं एनसीईआरटी में। यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक दंपति में पुरुष के वीर्य में शुक्राणुओं की संख्या कम होने के कारण संतान उत्पत्ति नहीं कर सकता। ये जो पूरी पूरी इसने लाइन दे रखी है, ये पूरी की पूरी लाइन इसने एनसीईआरटी के चैप्टर नंबर 4 से इसने उठाया हुआ है। बिल्कुल लाइन बाय लाइन इसने क्वेश्चन यहाँ से पूछा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसने जो पूछ रखा है कि कुछ आवृतबीजी पौधों में इनमें से कौन नर युग्मकों के वाहक होते हैं। दोस्तों ये भी आपका फर्स्ट चैप्टर का क्वेश्चन था, यह भी एकदम एनसीईआरटी का लाइन बाय लाइन क्वेश्चन था, क्योंकि एनसीईआरटी में ये लाइन लिखी हुई है कि परागकण कुछ आवृतबीजी पौधों में नर युग्मकों के वाहक होते हैं, तो वहाँ वहीं से इसने इस क्वेश्चन को निकाला है। यहाँ ये आपका मिलान यानी कि मैचिंग टाइप का क्वेश्चन हो गया। आपको अभी हम कुछ गजब के क्वेश्चन, हाँ ये जैसे एक क्वेश्चन देख लीजिए, इस तरह का क्वेश्चन जो है बहुत ही बेहद अच्छे तरीके से पूछा जाता है CUET के एग्जाम में। दोस्तों एक चीज़ आपको बता दें, किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए आपको दो चीज़ बहुत अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। एक तो उसका सिलेबस, सिलेबस तो आपको पता है कि बायोलॉजी के लिए आपको केवल और केवल एनसीईआरटी पढ़ना है। सेकंड चीज़ होता है उसका एग्जाम पैटर्न, यानी कि क्वेश्चंस किस तरह से पूछे जाते हैं। अभी मैंने आपको दिखाया मैचिंग टाइप के क्वेश्चंस आपको हमने दिखा दिए। फिर एक क्वेश्चन अभी आपको मैंने दिखाया जिसमें fill in the blanks type का क्वेश्चन था। यहाँ इस तरह से क्वेश्चन जो है वो CUET में पूछे जाते हैं।
साथ ही यहाँ मैं अभी आपको एक और क्वेश्चन दिखा रहा हूँ जहाँ पे आपको, हाँ ये क्वेश्चंस, यहाँ पे आपको चार से पाँच क्या नाम है, वाक्य दिए होते हैं या सेंटेंसेस दिए होते हैं, उनमें से ये बता सकता है, ये पूछता है कि आप इनमें से कौन-कौन से सही है उसको लिखिए या कौन-कौन से गलत है उसका चयन कीजिए हिसाब से। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ आपको इसने कुल पाँच क्वेश्चन, अच्छा पाँच कथन दिए हैं, इसमें इन्हें आपको क्रमबद्ध रूप से व्यवस्थित करना है। ये भी आपका एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, यह इसे आपको एक सीक्वेंस में लिखना है, तो ये सीक्वेंसिंग का क्वेश्चन था हालांकि। और यहाँ इस तरह से क्वेश्चन पूछे गए हैं। यहाँ, यहाँ आपको देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है कि आवृतबीजियों में, आवृतबीजियों में निषेचन के पश्चात होने वाले परिवर्तनों के संबंध में समुचित विकल्प का चयन कीजिए। यानी कि ये जो दिए गए हैं आपके पांच वाक्य, इनमें से कुछ ही कथन सही है, उनका आपको चयन करना। तो इस टाइप के भी क्वेश्चन CUET में अच्छे खासे पूछे जाते हैं। आपको इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अच्छे से करनी है जिससे कि आप अच्छा सा, अच्छे से भी अच्छा स्कोर कर सकें CUET में। दूसरी बात, CUET में अच्छे मार्क्स लाने के लिए अगर आप बात करें बायोलॉजी की, तो आपको फिर से बता दे रहे हैं, आपको केवल और केवल एनसीईआरटी ही फॉलो करना है, इसके अलावा आपको कोई भी दूसरी बुक फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। फिर से बता रहा हूँ, इसमें दो इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपको CUET पूरी अच्छे से पढ़नी है। सेकंड चीज़, उसके बेसिस पे CUET पढ़ने के बाद आपको जो है वो क्वेश्चन प्रैक्टिस अच्छे से कर लेना है। एक इस तरह का क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से पूछा जाता है CUET में, जहां ये कथन और कारण प्रकार का क्वेश्चन पूछता है। जैसे इसमें आपको एक कथन दिया रहेगा और नीचे उसका एक कारण यह दिए रहेगा। आपको बताना है कि इन कथन और कारण में से कौन सा सही है। हो सकता है कि दोनों सही हो, हो सकता है जो कथन उसका दिया गया कारण सही है, हो सकता है कथन सही हो पर कारण गलत हो, हो सकता है कारण सही हो कथन गलत हो। तो इस तरह से ये क्वेश्चन पूछता है। इन, इस तरह के क्वेश्चंस में दोस्तों आपकी प्रैक्टिस होनी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो प्लीज़ आप इस तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अच्छे से करके जाइएगा एग्जाम में, और आपके पास अभी टाइम है तो आप इसे अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं, पूछा था कि अंड को बाहर से अंदर की ओर घेरने वाले परतों का सही क्रम है। हालांकि इस क्वेश्चन की बात करें तो ये शायद एनसीईआरटी में नहीं है। जैसे इसमें एक दे रखा है ये विले, ये विटेलाइन झिल्ली, ये शायद एनसीईआरटी में गिवन नहीं है। तो एक दो क्वेश्चंस ऐसे मिल जाएंगे आपको, बट मोस्टली जो क्वेश्चंस, क्वेश्चंस थे आपके वो केवल और केवल एनसीईआरटी से पूछे गए थे। बाकी इसका ये जो मैं आपको अपना रिस्पॉन्स दिखा रहा हूँ, इसका पीडीएफ जो है वो मैं इसका गूगल ड्राइव लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगा, आप वहाँ से इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं। और साथ ही अगर तो बाकी आप वहाँ से देख सकते हैं, आप अगर अच्छे से तैयारी होगी तो आप इसे एक बार सॉल्व करने की कोशिश करिएगा, आपको शायद अच्छा लगेगा ये सॉल्व करके। और बाकी CUET से जुड़े हुए और भी जानकारी के लिए आप चैनल को Subscribe कर सकते हैं। और हाँ, साथ ही अगर आपको CUET से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है तो तुरंत आप हमें Comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, आप उसे ज्वाइन कर लें। वहाँ पे मैं CUET से रिलेटेड नए नए अपडेट्स लगातार देता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।